हेलो एब्रिवान सशी काल सार आनू ता इस वीडियो दे विच आपा शुरू करनेंगे क्लास 12 दा चेप्टर नंबर 5 ऑर्गनाइजिंग चेप्टर उन तक आपा मैनेजमेंट पारे पढ़ा सिगा कि मैनेजमेंट कियेगा 5 फंक्शन्स नो परफॉर्म करनगा एक प्रोसेस विच प्रोसेस ते सारे 5 फंक्शन आपा शीकोइंस वाइस परफॉर्म करतें केड़े-केडर पंच फंक्शन होंदेंगे प्लनिग और्गाइजिंग स्टाफिंग डिरेक्टिंग। ने परफॉर्छ ने हैंगे इस ब्लनिग करनेंगे प्लनिग साथिंग पढ़ेंगी नि इसा मतलब कियेगा, वर्ड सुनया होगा तो सी, और्गनाइज ना मतलब की हुनदा अर्गनेंट, सिस्टमेटिकली अरेंजमेंट आफ तिंग्स लिए अपा की वर्ड यूज कर देंगे तू और गल कर देंगे कि आप चिज्जानों सिस्टमेटिक तरिकेनल अनेंज करना है इक और विछी चिज्जा रिपर्जेंट करनेंगी तो उन्हों आपकी कार देंगे उदे लिए अप कि ये अपको फлаг आप ये इसका और फेकि ड्लत्ति और गणीटि क्रों त्थी खरकि क्रनें और गण करनेंगे घ्रिए अपटेज सो्ए करनेंगे आटेश्ट्रिक्स पंटफश्रु कर खिए अपने ये व्चिज्टिव करतेंगे बदेने कि कि तरीके होंगे आप तिंक्सना की मतलए बेगा कि काम किस तरहना होगा कि मैंनो किस तरहना तंचा चाहिए था होगा का मेरा फ्रेमर्वक की होगा organization था, किनने मेरा मेरा जो कम है, मेरी organization था की size रही organization में मिच्छे किनने मैं मेरे रुपर्टमेंट बनाने पहने आरिवीजेशन देखते हो न उन्हीं हैं आपकी कहने हैं कि यह और ग्जांपल लेके देखिए चट राइज़ ऑर आजाम्पल देखो यह लाइज़ी लाइबरेरिए जानने होगे वोज़ान देए सेरी के ओर वाड़री अलते होंने कम सेरी मेन बार माला किशिती थुझेञा पर सबाररी एक सब्सक्राइब करे विटेशि और मला होद की प्रुच कर दोन के निवाल हाजा कि अपने अवन सबस्ठाइब करें जमना जुई टाहि सित्थी DR पुखें पोर सभर सभर तेट कोई निवल सब्सक है साथ का पुच मनमेडenter सकते हैं कि literature, grammar, एदना division हो सब्गे, books दि टाइप्स दिए, according English दे विच भी novels आ गया, literature books आ गया, किने दर आदिया books सुन दिया तो story books हो गया, तो उनना दे basis दिवीजन हो सब्गे, कि class दे तुसे school library से जाने होगे, तो class wise division हो सब्गे, इंगेश दी बुक्स दी तब इतना की होगा आज वो तुसी जिमेद लाइब्रेरी दे विच अपनी अरेंजमेंट होई विया ना बुक्स दी तांकि अपनों डिफिकल्टी ना आवे बुक्स रिकोगनाइज करने विच ओवी सेखेंड फंक्शन ऑफ और्गनाइजिंग दे विच अपना बिजनस एंटरप्राइज जाएगा ओदे विच जो अपना प्लांज अचीव करने हैंगे उन्ना दे अकॉर्डिंग की करलांगे सारी चिज्जा अरेंज करलांगे सारी जोदो भी आपा काम करिये आपानू काम कर दे होए डिफिकलिटी ना आवे हर एक बंदे नू क्लियर होए कि उन्ना ने की करना हैंगा हर एक बंदे नू डिफाइन होए कि कि वे कि वे एक्टिविटीज परफॉर्म फोन गया ओर्गनाइज़ेशन दे विच तबस एही है जोड़ा ऊर्गनाइजिंग्स देर दे विच्छ प्जाइंग बंदे विच्छ बोक्स चांट कि तुसी ओना दे अलगलग भी संटीं सचन बनाते वी और निए और गनाइज़ेशन फंक्ष्न दे ने काम करनेगा ओंगा और एक्तिविटीदे यह है उन्धान दु अधा ही सीमिलर टाइब जो एक्टिविटीज होंगे उनना नूं सेक्षिंज वाइज ग्रूप वाइज अपा की कार दांगे डिफ्रेंशेट कार दांगे तांकि उनना एक्टिविटीज नू परफॉर्म करन दे विच अपनो डिफिकल्टी ना आवे अधा है उन्चे मालो इंग्लिश लियां भूक्स हिंदी आले सेक्षिं ने विच पहिया होंगे लबभण जडिफिकल्टी आओगी नहीं आओगी बिल्कुल आओगी ता ओ डिफिकल्टी अपनो ना आवे काम कर दे होय अपना अब्जेक्टिव अचीव करन दे विच ता अबर्फर्स तो दी प्रोसेस ओफ डिफाइनिंग और ग्रोपिग अफटिविटिश ओफ एंटर एंटरप्राइजजिग अथारिटी रिलेशिंशिप अमंग देम ऑग्दाइजिंग जो है इक प्रोसेस देखो करना जाप होई एगा और देविचे सारा कुषरेंज करना ह तांकि आपनों काम करने विछ परिशानी ना वे एक स्ट्रॉक्ट्रल फ्रेम्वर्क बना लेना हैंगा जीजे विच रहे कि आप सारे ने काम करने हैं तो फ्रेम्वर्क जो है और डिफाइन के में होगा सारे ना लो पहला ताप की करांगे जो भी एक्टिविटीज होन गया और जो डिफाइन कर लांगे डिफाइन कर लांगे मदलब की देखा ऊंगे की की अटिविटीज होन गया करन अलिए फिर जो सीमिलर नेचर जै एक्टिविटीज है उन्हान एक्टिविटीज़ ओन ऑनों इक गुरूप देजांगे जिवेंकि बुक्स नेख लियां ये एक्टिविटीज डिफाइन करके ग्रूपिंग कारती ओदू बाद जेड़े बंदे उन्ना एक्टिविटीज नू परफॉर्म कर रहे हैं उन्ना देविच आपस ना की रिलेशन होगा वो सारी चीद्धां भी आपा होनी तो डिफाइन करके आमागे और्गनाइजिंग फंक करने एफर्ट्स आपकी कार देंगे कोडिनेट कर देंगे तांकि अपना जो अब्जेक्टिव है ओँ हो अपा अचीव कर सकी त्याएसी गां ओर्गनाइजिंग निंग उन्ना पादिस्कॉस कर देंगे कि और्गनाइजिंग जो है उप कित्ती किवें लांगी है जिए प् होगा फिर उद्दुबाद की करना है उस अब्जेक्टिव नो जो आप सेट किते हो दे रिलेटिड अपा प्रेमिस डेवलाप करने हैंगे फिर अपा लग लग डिफरेंट डिफरेंट मैथर्ट अपा और अडेंटिफाई करने हैंगे ता इस प्रोसेस देविच पूरे च अब्जेक्टिव नो जो बिल्कुल समझागी न उदे साव न उन्हें रिलेट करके ही अपा एक बिजनस ली एक्जांपल लेके और ग्याइजिंग समझागी ठीक है तो देखो बिजनस लीच पर्चेज करनी हैंगे अपा पर्चेज रॉम मेटीरियल भी करांगे कुछ फिनिश्ट गुड्स भी करांगे पर्चेज करांगे फिर अपा पर्चेज करांगे उन्हों करांगे इन्टू फिनिश्ट प्रड़क्ट एक काम हो गया फिर जो प्रड़क्ट त्यार होएगा उन्हों फिर षेखके बंदेश्म Er भूaround करनी मेशां विले उस प्रड़क्ट आंव प्रड़क्ट आपनेल प्रीटरी करनी प्यों गओंगे उस प्रड़क्ट एक्चिवीटिस्स मैंनु अपकर नी Bowl वागीcasah तरह भी आपनों करनी होगी जेड़ा कि अपर फिछले चैप्टर देविच पढ़के ने हैं नाइथ चैप्टर लास्ट दिसकुस किता सीगा ओजेवीच आपकी डिसकुस किता सीगा कि फाइनस दी मैंजमेंट करना वी की हुदा है बहुत जुरूरी हुद है फाइनस मैंजमेंट भी इक वाइटल इंपोर्टन अक्टिविटी है कि किसे भी ओर्गनाजेशन वस्ते ता एक फाइनस दी मैंजमेंट टी अक्टिविटी भी आप एथे गिनली पहले फंक्शन देविच दा इदा दुसी की करने हैं कि सारे सारे काम गिनले कि आहोगा, आहोग, आहोगा आहोगा, आहोगा, आहोगी ऐसारे काम आपके ली एन थोठा ओर्ड़र्ड आइज आ अथोड़ अट स्टेप डि प्रोषैसॉए ार्यसिंग और इसपर्डर्पिकेशन अटिविटीस तो बी परफॉर्म लीं नरू उड़र टो कर better अधान जो भी आपनों साइंट ये लाने करने हैं क्ले भी ते पत्रीतिदों कारणें जात्रीतिक रिफ्ते इंपड कार लग supervis whats मनेंटिट stubborn division of work principle कि केंदे division of work principle कि काम नूँ छोटे छोटे पार्ट से विच वंड दो तांकि तुसी उस काम देविच स्पेशलाइज हो दो तो ओ प्रिंसीपल नूँ त्या आंगे विच रख दे हुए अपकी कार देने सारे काम नू फर्दर छोटे छोटे पार्ट से विच डिवाइड कार देने प्रॉपर डिविजन और वर्क हैल्प्स तो वाइड वेस्ट फूल एंड ओवर्लैपिंग ऑफ एक्टिविटीज एंड इंशॉर्स तैट नो वन पर्सन इस ओवरड़न विद वर्क ते काम इस तरह ना डिवाइड करने छोटे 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 एक्टिविटीज तांकि आप एंशॉर कार सके कि कोई भी पर्सन जिन्हों हो ड्यूटिय साइन किती जाओगी ओहो उस काम नल ओवर बड़न ना होवे बल्कि ओदे कुले सई ही काम होवे इन नीगाल संब जागी एस हीगा फर्स्ट स्टेप ना जो नेक्स्ट स्टेप थे नेक्स्ट तो है यह ग्रूपिंग उन्हों आपकणय थो टीपार्ट थी हुआ मैंंड ॉय नहीं टाउपिंग भी कह साद्यों भूपिंग औरफ एक्टिविटीश पट पक्याननें देपार्ट्मेट लाइझ न Sh हो कि अट को तो दीपार्टमेंट लाइजेशंज की हो गा जवे कि अपपड़ू कि आसे दिए अपप्यारियादेट सेती देखी कि ट्रव मतीरियल परचेस करना है फेनिस्ट गूर्ट्स पर चेस करने है तूर्स वागाद सेंट्रा पर चेस करने हैं आज पटेज रिलेटेड हैं तो इन दे अपकी कितना एक गुरूप गना था फिर उद्वाद प्रोडक्शन रिलेटेड जो भी अक्टिविटेड क्या उसारे इसी मिलर हों गया उन दा एक गुरूप हो गया करते एडवटीजमंद करानी मार्कटिंग करनी जमाल बेचना मार्कटिंग पे सेल रिलेटन अक्तिविटीज नहीं एक गरूप चुपातियां finance related जो भी तुसी activities perform कर रहे हो finance नो obtain करना हो थी optimum utilization करनी अलग लग factors नो analysis करना ए सारी अलग लग जो भी activities होन गया perform उनना related आप एक department बनाता जो सिर्फ इननी की ही कहल केंदा है कि जो तुसी activities identify करके डिवाइड किती है ना इनना चो देख लो केडिया similar activities ने जिवें की English नियां हर तरह दियां बुक्स किये गया English नियां और सारी टेर आप दे बुक्स देडियां भी अपने को ले बुक्स दा टेर प्या इंग्लिश इं करने है उनना देवी तो जीडिया पर्चेस रिलेटेड अक्टिविटीज ओ चांट के अपा आड़ काटी है चांट के अड़ काटी हो जिवे लाइब्रेडी देविच इंग्लिश ना सेक्शन बनुगा ओमी अपनी ओर्गनाइजेशन देविच पर्चेस दाइक सेक्शन इक डिपार्टमेंट बनुगा जिवे हिंदी दाइक सेक्शन बनुगा लाइब्रेडी देविच ओमी प्रोड़क्शन दाइक डिपार्टमेंट बनुगा जिवे पंदाबी दाइक सेक्शन बनुगो ओमी होते सेल्स और मार्क्टिंग ते फाइनेंस दाइक होर तो तांकि औहो एको ही सुपर्वाइजर एक ही सुपीरियर दे अंडर की हों सारी एक्टिविटीज परफॉर्म हो जदा तुसी चोटी चोटी हों जिम्हें पर्चेज रिलेटेड लिखियां सी कि रॉम मेटियर फिरिष्ट को तूल बगयारा जो भी आपने चिज्जन थे त पर्चेज देविचे जो काम हो रहेगा वह इक टास्क है ना उस टास्क भी होना चाहिए इक होना चिज़ यह तो पर सारी या पर चेल्डिया पर की कर नहींगे एक्टिविटीज इंगे इक लिए एक्टिविटीज इंगे शुट देगी बस इन्दी कि गालके प्र नहीं the next step in the organizing process involves grouping of similar and manageable activities देखो similar and manageable activities जेडियें सिमिलर नेचर दियाने गिया ति जिनना नो तुसी manage कर सक्दोंगे इसली कथे ओ सारी activities आपकी कर देने इंटु departments and units or section on the basis of some predetermined criteria this is known as departmentalization कि जो तुसी जो different process देखो different activities तुसी identify किते हो ने विचो जो भी similar to manageable activities हुंती है यह उनना नो जो भी अपना predefined criteria हैगा उनना सामनल अपकी करता हैगा इन वह करता है, grouping करती departments, units, sections, कुछ भी कह सक्दोंगे ते grouping नुह ही कि क्या जन्दा departmentalization depending on the size of the organization and the volume of work, an organization can have several department and divisions and every department has a manager representing them at the top level of the management हुझे डिपेंड करूगा जो भी अपर departmentalization कर रहे हैंगे डिपेंड करूगा कि किन्ने departments होंगे, departments होंगे, divisions होंगे की होगे, इस साथ ही सिजना depend करूगी, कादे देपेंड करूगी, थोड़े organization दे size किन्या लाज़ से अक्टिविटीज परफॉर्म कर रहे हो, medium-scale activities परफॉर्म कर रहे हो, यह small-scale परफॉर्म कर रहे हो इस उतने डिपेंड करूगा किन्या department बननेंगे, departments बननेंगे, यह फर divisions बनननेंगे क्लिए होगे departmentalization, और देखो, बोक्स जादा होंगे लाइब्रेडी दे विचे section बननें जादा बननेंगे, निन्या काट होंगे, section बननेंगे, तो उद्द ही है थी एगा, दसो, इनिंगल क्लियर, चलो, next step से चलिए Assignment of Duties, हुन भाई तुसी कामबर्ट देख आए, वंड़ियाए, ओदे डिपार्टमेंट्स बनायाए, हुन ओ डिपार्टमेंट दे वीचे जो भी activities परफॉर्म होंगिया कि उन्स इस डिपार्टमेंट दे विज़ जो भी अक्टिविटीस परफॉर्म होन गया उन्ना अक्टिविटीस नी देख रही है अपनों एक हैड चाहिद है क्यों सारे बंदे जंडे भी सब्सक्रक्थाइब काम करंगे उन्ना नू साम सके उन्ना तो काम करवा सके ते होर व और ना नो परफॉर्म कर सकन तब थर्ड स्टेप देखना है कि जदो तुसी ग्रूपिंग करके आ रहे हो डिपार्टमेंट से इस्टैबलिश किते हैंगे तुसी अदु बाद अपा उस डिपार्टमेंट देविची कर देनियेंगी असाइन्मेंट ऑफ डूटी कर देनियें अधा दूबद इस देपार्टमेंट देविच जो बंदे काम करने उनना धी कैपेबिल्टी की होगी मतलब परसंसाइड किसे थी सामनल की कार देना एंगा उनना नों काम आशां सायरन कार देन थर्ड स्टैप असाइंशमेंट ऑ डूटी को करू इन्स देवाज और नॉप लुए ताल जो पर बार मोशितेट कर देंडेगा देट तर लुएट सर्वेज सब्सक्राविक, भीज़ी महं सब्सक्राइब्द भाड़ा शुजआ है कर देना हुन काम कर देना हुन कि करांगे उस सावर ना sayn कर ओंगे कि बंदे नों को काम करना आंधा होगे साइंस अवाड़ी टीचर है तो साइंस सब्जेक्ट्स पड़ाँनों किवाँगे यह टीचर नों अकाउंस पड़ाँनों नहीं कवाँगे तो यह आगया तो दा assignment of duties there should be a proper match between the nature of job and the ability of an individual जो भी तुसी काम कार्योंगे किस nature देगा ति उस बंदे उस काम नो करना ला बंदेरी की capabilities है आप पसे विच मैच होनिया चाहिए जे मैच नहीं हो नहीं होगा साइंसा ले टीचर दे अकाउंट्स पढ़ांगे तक अधे भी बत्यनों अकाउंट्स नहीं आप होगा क्लीर होगा थर्ड स्टेप नेक्स्ट एस्टाइबलिशिंग रोड रिपोर्टिंग रिलेशन्स उसी साइन करें हर एक बंदे नू की होदा काम होगा की होदी ड्यूटी होगी उद्दू बाद उसी की करना है का जेड़े भी डिपार्टमेंट दे विच बंदे काम कार रह उनना दा आपस देविच की डिलेशन होगा कौन बंदा कीनू रिपोर्ट करूगा कौन बंदा कीनू जाकर कमांड दोगा यह पर की करांगे एथे और इप्धे ओर जिए सारा कुछे डिफाइन करके आजांगे इन्दी ओर्गनाइजेशन इच एच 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 दोगे तो पूरीटी भी देनी पहोगे तो यह किसे बंदे को लेको काम करनी अथॉरीटी है तो उस काम लेवे वही बंदा की होगा रिस्पॉंसिबल बहुत जिमयवार होगा इपी इससे जएच एच एच एडब इड़िजल मस्वेशन वीज़ों ही एग ऑन देख एच औ तोब एक तो बाद एक तो बाद एम्प्राइर्स इंप्लॉई नो कमांड नहीं दे सकते ओए युनिटी ओफ कमांड केंदा सीगा ता फिर देखो जिस पर सानौ कमांड मिल रही नहीं पर्सन नो कमांड मिल रिएगी जो उनुक्लियर है कि उनुकमांड की दे तो मिलूगी तो फिर गल्ली खतम प्रॉला नी पूगा ओगा और दुझे बंदे नी कमांड नी लोगा दिकत कि इत्धे आओगी जित उनुक्लियर नी हैगा तो बस एधियाप और चीज़ करकर के आन तुस्या आए समझो पॉडी यह रारगी पॉडी के वें टॉप लेवल सब्सक्राइब फिर उद्धू बाग मिडल लेवल फिर उद्धू बाग लोवर लेवल तो आज इडिक पॉडी बनी आ रहे हैं न कि टॉप लेवल जो है मिडल लेवल नो कमांड दोगा मिडल लेवल नो करूगा तरह मिडल लेवल लेवल रिपोर्ट किनो करूगा टॉप लेवल नो क्या है हिरारगी एहे औंध हैल्ज न कोडिनेटिंग वेरियस अट्विटिज दी ओर्गनाइजेशन ति जदो तुसे स्टैबलिशिंग कार देनने होंगे रिपोर्टिंग रिलेशन्स नो कि तो ओर्डर्स लोगा अपा की करके है न डिफाइन करके और तांकि जोदो भी परसंस काम करना तो हर एक बंदेनों क्लियर होगे उन्हों कौन काम दोगो की देको ले उन्हें आवडी प्रॉब्लम लेके जाना है तां ऐसी गा ऑर्गनाइजिंग दा पूरा प्रोसेस चार स पहले सब्सक्राइब करना है कि इडेंटिफिकेशन इडिविजन ओफ वर्क करनी है कि जो भी काम में हैंगा उन्हों अपा छोटे-छोटे पार्स से डिवाइड करके राखलांगे फिर जड़े-जड़े चोटे-छोटे पार्स वंडेंगे उन्हां तो जड़े सीमिलर काम इक ग्रुप दूज़ा गुप तिज़ा ग्रुप फिर उन्हां देविच काम करना ले बंदे किस केपिबिल्टी दे होने चीडिये ओहो अपा साइन कर दांगे ट्यूटी जोन नो ठीक है फिर उन्हां दे अपस देविच की रिलेशन होगे ए सारा कुछ आपा डिफाइन क आप एक छोटे जा स्ट्रक्चर त्यार कर लेंगे प्लान करन तो बाद ताकि जोदो भी आपा काम करें काम की होवे सही त्रीके नल होवे काम करन देविच आपनों कोई भी दिकत ना आवे जे परसंसरों पता नहीं होगा उन्हांने किनूं कमांड देनी हैंगी किनूं जा जाना किथे नहीं जागी गल खतम डूर कियर होगी चलोगी इनिगाल कियर होगी तो नेक्स्ट चाल देंगे फीटर ऑफ और और प्रोसेस समझ आगे और गया और देखो फटा-फट फट फीटर्स देख लो पहला किया एंगा डिवीजन ओट देखो पहला स्टेपी यहां स चीन कारके रहे हो और काम में वंड के आ होगे सुद्ट फिचर तेर तुसी ओर्गनाइजिंग देजिक कारी हो गे कॉडिनेशन वे स्टेबलिश कारे हो कॉडिनेशन कालेविछ इस्टेबलिश कारे हो जो तुसी डज्वरेंटopleya कुछ गल्लादेटा बनान नी शरूगर की तुसी एक्टिविटरेस में के उनना है डिपार्टमेंट पनांधे नुद्वाटें जोड़ो तुसे डिपाटमेंट दे विचा सिंग भी होना चाहिजा है कि हर एक बंदा हर एक डिपार्टमेंट इक को दूछे नंताल मिल करके ही कम करें जे मान लो परचेज आले बंदे ने समान परचेज इनी किता तो प्रोडर्ड़क्शन आला प्रोड़क्शन कि में गरू कोडिनेशन आपको कित्थे स्टैबलिश करके आने होंगे तांकि जिनी सेल इस वारी करनी हैंगी उन्हीं प्रोड़क्शन हो सके ते प्रोड़क्शन करनी उन्हीं आस्मान भी अपा प्रचेज करेंगे करेंगे प्लस जो डिफरेंट ग्रॉप्स बनाया हैंगे उन्हा देविच कोडिनेशन भी इस्टैबलिश करके आने हैं पुलारीटी ऑफ पर्संस हो एनने सारे डिपार्टमेंट्स उसी बना के आयों ग्रूपिंग करके आयों अक्तिविटीज देविचे इनने डिपार्टम होनगे तो बंदे भी बहुत चाहिए एक बंदा था नहीं सारे अलगलग डिपार्टमेंट से आके काम करूगा तो प्लारीटी ऑफ पर्संस देविचे काल लगी कि कोई भी एक्टिविटी के इंडिविजल परसंन नी प्रफॉर्म कर देगी तो उन्हां प्रफॉर्म करन प्लारीटी ऑफ परसंस देगे तो सारे परसंस की कर देगे कौमन अब्जेक्टिव जो भी और्गनाइजेशन दा है उन्हों पूरा कर लें कम कर देगे और्गनाइजेशन देगे मशीन ऑफ मैनेजमेंट थोड़ा कम होगा के नहीं होगा इडिपेंड कर देगा कि तुसी किस तरा दी मिशीन देगे तूसी тобा मशीनरी वर्त होगे तोछी अब्राइज होगे यह नों पते हैं पिल मेंद्वि तो प्लेसे किसे शॉप दे अकॉंटस juice कार तो तो दो और अकाउंट्स मेंटेन करने तुसी लैप टॉप यहां फिर कंप्यूटर यूज कर रहा हूं और कियेगा बहुत स्लो है रुक रुक के चाल दाएगा दो पंज मिंट लागदांद एक एंट्री सेव होंते विछ इतुन काम करने विछ मजा होगा कि काम टाइम दे पूरा मौने काम करन्ली ओके होनी चाहिए ठीप टॉप होनी चाहिए ठीप टॉप नहीं है अपना अप्जक्टिव पूरा नहीं होगा यहां और हैर्गाईजेशन और सेट स्टब एगा और कम करन्दी ओ शॉरी हों मशीन क्या गेगा गएगा जी दे उत्ते सारा वी स्कूरा जो स्ट्रक्चर तुसी त्यार किता है काम करना वधिया नहीं होगा तो सब्सक्राइब थोड़ा उब्जेक्टिव भी पूरा ना होगे थे थोड़ी मैनेजमेट भी वधिया ना होगे क्लियर होगे फीचर्स तो और्गनाइजिंग की एगी एक मशीन हैगी तक त्यानना बहुत सोच समझ के थो नो और्गनाइजिंग करनी पर पूरा स्ट्रक्चर त्यार करना पर आगा आप दे अब्जेक्टिव नो त्यांच राख के की तुसी अचीव करने कित्थे तक तुस पर पर करोंगा तो की हो जोगा उसकाम देविच ता फिर श्पेशलाइजेशन ना बैनेफिट अचीव कर सके ता कर क्या पकी कर देंगे और नाइजिंग कर देंगे क्लारिटी इन वरकिंग रिलेशन वुन जदो तुसी इस्टैबलिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशन कर क्या नो कि आप हर एक बंदे दा आप उसे विच की रिलेशन होगा कौन सबढ़रिनेट होगा कौन सुपीरियर होगा इए हर एक चीज़ आप रिक डिफाइन कर रहे तो हार इक बंदे नूँ की होगा, क्लारिटी होगी कि वोगे सामने आले परसनल की रिलेशन है, सेम लेवल ते काम कर रहना बंदे है कि लोगर रहे बंदे तो थल्ले है, फॉर एक यहाँ A है, उन नंबरों परसन काम कर रहे होंगे, तो उन निचे काम कर रहे है कि ऐनो लुदD वी नॉलेज होगी, जो भी सारे रिलेशन क्रियेट करे। तो भी ब्रबर लेवल तो ले लिज जो कम कर रहेए के ए नोडी वी नॉलेज होगी तो उत्ते लेते बंदे काम कर रहेगे, तो भी clear हो जोगा जोदो तुसी establishing reporting relations करके आऊंगे तो हर एक बंदे दे आपस दे बिच काम दे related की relations दे आपका की कार देने clear कार देने हैंगे और्गाइजें दे बिच optimum utilization of resources जोदो थोड़े काम दे बिच specialization आगी था तुसी की करोंगे थोड़ी efficiency वाद जोगी efficiency वादगी था वेस्टर्स काट जोगी वेस्टर्स काट जोगी वेस्टर्स काट गी था resources optimally utilized भी होंगे adaption to change होंदे को तुसी काम बांड के आए होंगे काम दे तुसी departments भी बनाते हैं तो दानों एक काम हर एक बंदेनों असाइन करें तो उन्होंदे आपस दे रिलेशन्स भी था ता हुम तो इसी की जित है का defined structure बनाता है जदो भी इस मानलों की structure देविच अब बनाते हे दानेमिक एता है तो देनमिक एक एक बनाते है किस ने मेदें कुछ ने सुन दे रहनेंगे तो बनाते है तो अपनी organization ली कुछ ने कुछ ने होंगा तो ईध्यू इसी हो दुए हो ज़ए है क्यों कि हर एक बंदे आवज अव दे working सब्सक्राइब करेंगे एफटिव एडिया हो जान दियेगी डेवलप्मेंट ऑफ पर सोनल स्पेशलाइजेशन आगी परसंस देवेचे एफिशंसी इंक्रीज होगी तो उना दी डेवलप्मेंट भी होनी तहां इस तरह नल काम आप पर डिवाइड कार देंगे डिवीजन का कर देंगे तांकि उस परसंद की होवे डेवलप्मेंट हो सके तहुं नेक्स्ट पॉइंट किया इंदा एक्स्पेंशन एंड ग्रोग देखो थोड़े कोले काम करना ले जएड़े परसोनल परसंद आएगे ओवी आफदे आफदे कम देविच डेपलाप होगे प्लस जोद छोड़े कोले ताइम है सोच चाना हो कि बिस्नस तो एक्सपेंड करने ग्रों प्लस थोड़े कोले कड़े कम करना ले बंदे ओ वही गांट थे बिस्नस अपी ग्रों खार जुगा एक्सपेंट कर लोंगे ताहि यह कुछ बैनेफिट्स रही आइगे और्ग्ण से बिच्ज तोर्सेज नो आपो आप्टिमममली यूटिलाइज कार पाने हैंगे चेंज भी इसली अड़ेप्ट कार लेने हैं एडिर्सेशिन अपनी वर्किंग बदिया होई जन दियेगी डेवलाप्मेंट हुं दि अपने कोले कम करें ना ले इंपॉर इस जदो अपने कम दिन चैनले इर यह इंज है तो नदी डेवलाप्मेंट हुन दियेगी थे एक्स्पेंशन एंड ग्रोथ भी हो सद्धेगी इसली जे तुसी कम डिवाइड करके आऊंगे जे सारा कम आवदे को लिए ही रखी बाटोंगे तो एक्स्पेंशन एंड ग्रोथ करनी अखी है आज़ा पाड़ डिसके तो ओर्गाइजिंुग ना मतलब और बैसिंग प्रोसेस और इंडिवाइजिंग देशा एंड इंपोर्टेंस हो थो नू एफनी गाल क्लीर होगी होगी यह एनने लेक्षर देविच्छो थो नू कोई भी डॉट आवे कोई भी कोई भी कोई आवे त कमेंट सेक्षिन देविच अपनी कोईरी लिख दियो या फिर जो अकाउंट मेंशिन कार देएंगे सी डिस्क्रिप्शन देविच उन्ना तुरू भी तुसी अपनी कोईरी सानू पुछ सब देओंगे थाइंक यू सो वाएंगे निक्स्तर दिविच फ्या होवे थे खुट है